नमस्कार स्वतंत्रता दिवस के अफसर पे सभी देश वासियों को सभी दिल्ली वासियों को बहुत बहुत धेश सारी दिल से शुब कामना है हमारा देश 1947 में आजाद हुआ था आजी के दिन 15 अगस्त को हर साल हम लोग 15 अगस्त को उन सब लोगों को याद करते हैं जिन लोगों ने देश को आजाद कराने के लिए खुब त्याक किया था तपस्या की थी अपनी जान के कुर्बानी दी थी सुभाश अंद्र बोस भगत सिंग अश्वाकुला खान चंदर शेखराजाद नजाने कितने लोगों ने अपने देश को आजाद कराने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी बाबा साब अंबेट कर महात्मा गांधी सरदार पटेल नजाने कितने लोगों ने अपना पूरा जीवन, पूरा जीवन में त्याक किया, तपस्या किया, अपना केरियर बर्बाद कर दिया और देश को आजाद कराने के लिए अपनी जवानी में लग गए देश आजाद होने के बाद 1947 से लेके आज तक पिछले 73 साल में इस आजादी को बरकरार रखने के लिए भी बहुत लोगों ने कुर्बानी दिये आज भी बॉडर के उपर नजाने कितने सैनिक अपनी जान कुर्बान करके हम लोगों को सरक्षित रखे हुए हैं आज जब आप खुली हवा में सांस लेते हैं आजादी के साथ सड़कों पे टहलते हैं आजादी के साथ ये जीवन व्यतीत कर रहे हैं हमें एहसास भी नहीं होता कि कितने सैनिक बॉडर के उपर अपनी जान कुर्बान करके हमें ये आजादी बखचते हैं कुछ दिन पहले आपने सुनाओगा चाइना के बॉडर के उपर हमारे बीस सैनिक चाइना के साथ दो दो हाथ करते हुए शहीद हो गए आज का दिन उन सब लोगों को भी याद करने का दिन है जिन लोगों ने पिछले 73 साल में इस आजादी को बरकरार रखने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी उन्हें याद कीजिए उनके परिवार ने कितनी बड़ी कुर्बानी दी उन्हें याद कीजिए और इस आजादी को बरकरार रखने में हमें भी अपना योगदान देना है एक तरफ जहां ये सैनिक देश के बौडर के उपर अपनी जान कुर्बान करके हमें आजादी बक्षे हुए हैं हमारा भी फर्ज बनता है कि हम देश की प्रगती में अपना योगदान दें वो लोग बौडर के उपर हमारी आजादी बरकरार रखने के लिए अपनी जान कुर्बान कर रहे हैं हमें देश के अंदर रहके हर नागरिक को एक तरफ उनकी कुर्बानी को याद करना है उनकी कुर्बानी को सलाम करना है और अपना अपना योगदान देना है आज 15 अगस्त के दिन अगर हम केवल औप्चारिक रूप से 15 अगस्त मना कर अपने अपने घर चले जाएंगे तो ये ठीक नहीं होगा हमें भी अपनी तरफ से देश को आगे बढ़ाने के लिए अपना योगदान देना है तो मैं आज आप लोगों से तीन चीज़ों की दर्खवास्त करता हूँ पहली चीज आज हम प्रण ले सकता हैं कि हम अपने जीवन में कभी कोई भ्रष्टाचार नहीं करेंगे ना रिश्वत देंगे ना रिश्वत लेंगे प्रष्टाचार करना रिश्वत लेना रिश्वत देना देश के साथ गदारी है भारत माता के साथ गदारी है उन सब सैनिकों के साथ गदारी है जो देश के बौडर के उपर अपनी जान कुर्बान करते हैं उन सब लोगों के साथ गदारी है जिन लोगों ने अपने देश को आजाद कराने के लिए अपनी जान कुर्बान की भगत सिंग के साथ गदारी है चंदर शेखर आजाद के साथ गदारी है सुभाष चंदर बोस के साथ गदारी है तो एक तो हमें ये प्रण लेना चाहिए कि हम नारिश्वत देंगे और नारिश्वत लेंगे दूसरा प्रदूशन हमें ये प्रण लेना चाहिए कि हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे जल या वायू का प्रदूशन होगा अगर आज हम अपनी भधरती को प्रदूशित करते हैं अगर आज हम अपने जल को प्रदूशित करते हैं हम अपनी वायू को प्रदूशित करते हैं ना केवल हम अपनी अपने देशवासियों की जान के साथ खेल रहे हैं बलकि आने वाले generations आने वाली पीडियों की भी जान को हम दाओं पे लगा रहे हैं तो दूसरा हमें ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे हम जल, वायू या पृत्वी को प्रदूशित करें और तीसरा काम हम कर सकते हैं कि अपने देश को साफ सुत्रा रखना है गंदगी नहीं फैलानी है मैं कई बार यह सोचता हूँ कि जब हम सड़क पे निकलते हैं दो मिनिट नहीं सोचते, कुछ खाया और सड़क के उपर कुछ भी फैंक दिया यह सड़क भी तो अपनी है जितनी पब्लिक प्लेसेज हैं पब्लिक प्लेसेज के उपर अपने घर में नहीं फैंकेंगे अपने ड्राइंग रूम में नहीं फैंकेंगे लेकिन सड़क पे निकलके तुरंट कुछ ना कुछ फैंक देंगे तो हमें अपने देश को साफ सुत्रा रखना है ये तीन चीजें हमें याद करनी है तीन चीजों का आज 15 अगस्त को हमें प्रण लेना है तब ही हम ये सोच सकते हैं कि हम उन लोगों के कुर्बानी को सच्चे तरीके से याद करने हैं लोगों ने हमें आज़ादी दिलाई और जिन लोगों ने हमें आज देश को आज़ाद रखने में अपनी कुर्बानी कर रहे हैं एक बात और आपके साथ मैं आज सुतंतरता दिवस के उपर करना चाहता हूँ पूरा देश और पूरी दुनिया इस टाइम महमारी से जूज रही है पूरे देश के अंदर करोना फैला हुआ है पूरी दुनिया के अंदर करोना फैला हुआ है ऐसे समय कहते हैं कि मानव जाती के इतिहास में इतनी बड़ी महमारी कभी नहीं आई इतनी बड़ी विपदा मानव जाती के अतिहास में कभी नहीं आई 1918 में Spanish Flu आया था वो भी काफी बड़ा था लेकिन बताते हैं कि करोना की ये महमारी उससे भी कहीं ज्यादा बड़ी है सब लोग जूज रहें इससे कहीं लोगों की मौत हो चुकी है ऐसे में मुझे दिल्ली के लोगों के उपर गर्व है ऐसे में मुझे मेरे दिल्ली वासियों के उपर गर्व है कि दिल्ली के लोगों ने अपनी सूजबूज से अनुशासन से महनत से हम सब दिल्ली वासियों ने मिलके करोना पे कुछ कुछ कंट्रोल कर लिया मैं यह नहीं कहुँगा पूरी तरह से कंट्रोल हो गया है कुकि यह ऐसी महामारी है जिसका किसी को कुछ नहीं पता कि यह कल क्या रूप धारन कर लेगी अभी फिल हाल स्थिती कंट्रोल में है दिल्ली के अंदर आज हम दिल्ली में 100 टेस्ट करते हैं तो दो महीने पहले 35 लोग बिमार निकलते थे उसमें आज 100 टेस्ट करते हैं तो 6 लोग बिमार निकलते हैं आज दिल्ली के अंदर कोरोना से होने वली मौतों की संख्या में भारी कमी आई है दो महीने पहले जहां रोज 100 से जादा मौत हो रही थी आज दिल्ली के अंदर 20 से भी कम मौत हो रही है इसको भी कम करना है इसको जीरो लाना है एक भी मौत नहीं होनी चाहिए करोना की वज़े से उस दिशा में भी सब लोग लगे हुए लेकिन काफी कमी आई है आज दिल्ली में 90 प्रतिशत से जादा लोग जो करोना से संक्रमित हुए थे वो ठीक होके घर जा चुके हैं केवल 7 प्रतिशत लोग बिमार बचे हैं उनका भी लाज चल रहा है भगवान करेगा वो भी जल्दी स्वस्त होंगे तो दिल्ली में हम सब लोगों ने मिलके दिल्ली के 2 करोड लोगों ने मिलके कई स्टेपस उठाए सबसे एहम स्टेप था कि हम लोगों ने टेस्टिंग खूब कर दी गली-गली के अंदर हमने टेस्टिंग की सुविधा दे दी कि जिसको टेस्ट कराना है वो टेस्ट करा सकता है और टेस्ट कराने के बाद अगर कोई बिमार था अगर उसको थोड़े से लक्षन थे, mild Lक्षन थे, asymptomatic था उसका घर पे इलाज किया, उसका खर ऐलाज किया उसका घर पे इलाज किया तो ये तीन चार कदम बड़े-बड़े हम लोगों ने दिल्ली में उठाई जिसकी वज़ा से आज स्थिती नियंतरण में नजर आती है देश भर में इस टाइम करोना विक्राल रूप धारन कर चुका है साथ हजार से जादा केस डेली आ रहे हैं एक हजार से जादा मौतें डेली हो रही है मुझे बबिहत चिंता होती है सोचके इसे भी हम सब लोगों को मिलके एक साथ मिलके इकठे होके एक देश की तरह करोना से करोना के संकट का सामना करना है सब ही सरकारें अच्छा काम कर रही है सभी राज्य सरकार हैं अच्छा काम कर रही है के अंदर सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है मैं convince दिल्ली के अंदर हम सब ने मिलके इस पर काबू पाया मुझे लगता है कि अगर दो, तिन कदम और उठाए जाएं जो काम चल रहे हैं वो अच्छे काम चल रहे हैं दो-तिन कदम और उठाए जाएं मुझे डर है कि अगर ये गाउं-गाउं में फैल गया तो देश के अंदर बड़ा विक्राल रूप धारन कर सकता है एक तो हर गाउं के अंदर ओक्सीमीटर दो-तिन ओक्सीमीटर अगर पहुँचा दिये जाएं हर गाउं के अंदर तीन-चार ओक्सीजन के सिलेंडर पहुचा दिये जाएं तो अगर हर गाउं के अंदर कोई भी और हर गाउं के अंदर टेस्टिंग की सुविधा कर दी जाएं तो हर गाउं में कोई भी बिमार होता है अगर उसके कम लक्षन है तो घर में ही उसका इलाज हो जाएगा सांस में दिक्कत है तो उसको वहीं पंचायत घर में ऑक्सीजन सेलेंडर के उपर ऑक्सीजन की सुविधा दे दी जाएगा और ज्यादा बिमार होता है तो उसे डिस्ट्रिक्ट में हॉस्पिटल में ले जाए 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 ऐसा करने से हर गाउं के अंदर करोना को नियंतरन करने के लिए गाउं में सुविधा तयार हो जाएगी और अस्पतालों के अंदर उपर प्रेशर कम पड़ेगा मुझे लगता है यह तीन चार चीजें करने से काफी करोना को मैनेज करने में मदद मिलेगी यह समय एक दूसरे की बुराई करने का नहीं है यह समय किसी भी सरकार की बुराई करने का नहीं है यह समय एक दूसरे से लड़ने का नहीं है ये समय सब लोगों को मिलके करोना से लड़ने का है सब लोग मिलके करोना से लड़ेंगे तक करोना हारेगा आपस में लड़ेंगे तक करोना जीत जाएगा हम हार जाएंगे आईए आज हम सब लोग मिलके प्रन लेते हैं कि हम सब लोग एक देश की तरह एक राष्टर की तरह इकठे होके करोना का मुकाबला करेंगे और देश को करोना से सुरक्षित रखेंगे जैहन